जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक millet की आसान सी रेसिपी। यह आप ब्रेकफास्ट में बनाकर गर्मा-गर्म सबको खिलाइए या आप चाहें तो हफ्ता भर के लिए फ्रिज में भी बनाकर रख सकते हैं। ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि मैंने इसको कैसे बनाया है। इसके लिए आप सबसे पहले 150 ग्राम हरी मेथी ले लीजिए। इसको साफ पानी से धोकर एक छलनी में निकाल लीजिए ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। आप चाहें तो इसको सूती कपड़े पर भी बिछाकर इसका पानी सुखा सकते हैं। अब जब ये पानी पूरी तरह से निकल गया है तब आप इसको चाकू की मदद से या वेजिटेबल कटर की मदद से बिल्कुल महीन काट लीजिए। मेथी में भरपूर मात्रा में आयरन होता है, विंटर में इसको ज़रूर खाना चाहिए। अब जब ये कट कर पूरी तरह से तैयार हो गई है तब आप इसको एक बड़े बाउल में या फिर एक बड़ी प्लेट में निकाल लीजिए। इसके बाद आप एक कप इसमें बाजरे का आटा, एक कप बेसन और दो कप गेहूं का आटा इसमें मिला दीजिए। इसके बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक, एक छोटी चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच कूटा लाल मिर्च और एक चम्मच धनिया पाउडर इसमें मिला दीजिए। तिल में बहुत अधिक मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। जाड़ों में तिल खाना भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए इसमें एक बड़ा चम्मच तिल भी मिला दीजिए। अब इन सबको आप अच्छे से करके मिक्स कर लीजिए। फिर इसमें आप एक बड़ी कटोरी दही मिला दीजिए। दही मिलाने से ये मुलायम बनकर तैयार होता है। अगर आप दही नहीं मिलाना चाहें तो इसकी जगह पर आप दो बड़ी कलछी तेल भी इसमें मिला सकते हैं। मैं हमेशा इसमें दही ही मिलाती हूँ। आप मिर्च की मात्रा अपने हिसाब से चाहें तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब आप इसमें थोड़ा पानी डालकर इसका एक स्मूथ सा डोब तैयार कर लीजिए। दही में पानी भी होता है, इसलिए आप जब भी पानी मिलाएं तो हमेशा धीरे-धीरे करके ही मिलाएं, वरना ये जल्दी पतला भी हो जाता है। अब इसको अच्छे तरीके से सेट होने के लिए पाँच मिनट के लिए आप इसको ढक कर रख दीजिए। जब ये अच्छे से सेट हो जाए फिर मीडियम गैस पर एक तवा रखकर गरम कर लीजिए और इस डो को पराठे की शेप दीजिए और मीडियम टू स्लो फ्लेम पर इसको घी, तेल या बटर के साथ इसको अच्छे से करके क्रिस्पी सा सेक लीजिए। अब जब ये बिल्कुल तैयार हो गया है तब आप इसको गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। इसको आप अचार, चटनी, दही किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।